आज सुबह होते ही Addy का demand आया कि मुझे इडली और सांभर खाना है, लेकिन उस वक्त हो रहा था स्कूल जाने का टाइम, तो वो उस टाइम स्कूल चला गया और मैंने बनाकर रख दिया सांभर। और शाम जब हुआ तो उसको भूख लगी और वो इडली का demand करने लगा।
तो चलिए Addy के demand पर हम सांभर बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया है तुअर की दाल यानी अरहर की दाल एक कटोरी, और इसको हमने आधे घंटे पहले भिगो के रखा था और इसको हमने बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके बाद हम कुछ वेजिटेबल ले लेंगे। यहाँ पर मैंने एक टुकड़ा अदरक का भी लिया है और उस टाइम पे मेरे पास लौकी अवेलेबल नहीं था सांभर में, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है, तो मैं बिना लौकी के ही बना रही हूँ। आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल हो आप उसको सांभर में ऐड कर सकते हैं।
तो यहाँ पे मैं सारे वेजिटेबल को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी।
तो अब हमारी सारी सब्जियाँ कट चुकी हैं। तो अब हम ले लेंगे एक कटोरी और कटोरी के अंदर हम डाल देंगे गाजर और टमाटर।
और इसको हम
कैसे पकाएंगे मैं आगे आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने इसमें डाल दिया गाजर और टमाटर। अब हम ले लेंगे एक कुकर और कुकर के अंदर हम रख देंगे दाल जो हमने भिगो के रखा था। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। दाल को जैसे नॉर्मली हम पकाते हैं उतना ही हम इसमें पानी डालेंगे। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और एक चम्मच हल्दी। हल्दी के बाद हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ टी स्पून हींग। हींग इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, और हींग को स्किप बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा, हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम इस दाल के ऊपर रख देंगे स्टैंड इस तरह का, और वो जो हमने कटोरी के अंदर रखा था टमाटर और गाजर, इसके ऊपर डाल करके हम इसके लिड को लगा करके चार से पाँच विसिल आने तक पकने देंगे। तो अब चार से पाँच विसिल आ चुका है और हमारी दाल भी पक चुकी है। तो हमने इसको दूसरे साइड पर कर दिया है और अब हम बड़े वाले गैस पर चढ़ा देंगे एक कढ़ाई और कढ़ाई के अंदर हम डाल देंगे सरसों का तेल। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच राई या सरसों के दाने। इसके बाद इसमें जाएगा करी पत्ता। अब इसमें हम डालेंगे एक पिंच हींग। यहाँ पर हींग तड़के में भी देना बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब कुछ सेकंड भुन जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। अब हम इसमें बीन्स भी डाल देंगे और इसको लगभग चार से पाँच मिनट तक भून लेंगे। इसमें हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम इसको कवर करके दो मिनट तक और पका लेंगे। तो तब तक ये पक रहा है और अब हम इधर देख लेते हैं अपनी दाल और जो हमने कटोरी में रखा था वेजिटेबल। तो यहाँ पर हमारा स्टीम निकल गया है कुकर का और हम इसको खोल करके देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारा टमाटर और गाजर बहुत अच्छे से पक गया है, बहुत अच्छे से गल गया है।
अब हम दाल को भी इस तरीके से थोड़ा चला लेंगे ताकि जो दाल है वो थोड़ा सा मिक्स हो जाए अच्छे से। और इधर हमारा वेजिटेबल जो है वो भी पक गया है। अब हम इसमें अदरक को भी ग्रेट करके डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सांभर मसाला दो बड़ा चम्मच, क्योंकि सांभर मसाला से ही सांभर का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इसमें हमने दो बड़ा चम्मच सांभर मसाला ऐड किया। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच काश्मीरी रेड चिली पाउडर। आप चाहे तो यहाँ पर तीखी वाली लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं अपने बेटे के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैं बिना तीखा डाले हुए बना रही हूँ। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास इमली का पानी हो तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों मैं टमाटर और जो गाजर को पका के रखी थी कुकर में तो उसको मैंने यहाँ पर ऐड किया, तो वो मैं दिखाना आपको भूल गई। और इसके बाद हम जब टमाटर और गाजर को इसमें ऐड करेंगे, उसके बाद ही हम इसमें डाल देंगे दाल जो हमने पका के रखा था, और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो अभी भी सांभर हमारा जो है वो बहुत थिक है, तो इसके ऊपर हम और पानी डालेंगे क्योंकि सांभर जो है वो पतला ही अच्छा लगता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक ग्लास के करीब और पानी ऐड कर दूँगी और सारी चीज़ों को मिलाते हुए इसको उबाल आने के लिए हम रख देंगे। तो अब सांभर जो है वो उबलने लगा है और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि जो हमने पानी अभी ऐड किया था उसके लिए भी हमें नमक चाहिए, तो उस हिसाब से हम नमक डाल देंगे इसमें। और एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जो रेस्टोरेंट वाले अक्सर डालते हैं, जो है गुड़। तो ये गुड़ से बहुत अच्छा खट्टा और मीठा टेस्ट आता है इमली की तरह। तो गुड़ को हम ज़रूर से डालेंगे। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप इसकी बदले में एक चम्मच चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे टेस्ट जो है वो बहुत इन्हांस होता है। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अब हम सांभर को दो से तीन मिनट तक और उबालेंगे और अब हमारा सांभर बिल्कुल बनकर तैयार है। तो दो से तीन मिनट हो गया और सांभर में बहुत अच्छा उबाल आ गया है। तो अब हमारा restaurant style sambar तो बनकर तैयार है। तो अब हम बनाना शुरू करते हैं इडली। इंस्टेंट इडली आज हम बनाएंगे। तो सूजी की इडली बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लेंगे सूजी। कोई सा भी सूजी आप ले सकते हैं, जो मोटा हो बारीक हो, जो आपके पास अवेलेबल हो वो वाली सूजी ले सकते हैं। सूजी की इडली फ्रेंड्स इतनी सॉफ्ट बनती है, इतनी अच्छी बनती है। ये मेरे बेटे को तो पर्सनली बहुत पसंद है, तो मैं अक्सर बनाते रहती हूँ इसके लिए ये वाली इडली। तो सूजी हमने ले लिया है दो कटोरी के हिसाब से और यहाँ पर हम दो बड़ा चम्मच दही डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा पानी मिलाते हुए हमें एक थिक सा बैटर बनाकर रेडी कर लेना है। और इसको हमें 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए, यानी कि सूजी को हम थोड़ा सा फूलने के लिए रख देंगे 10 से 15 मिनट ढक करके।
तो दोस्तों शाम हो चुकी थी और शाम के टाइम में मेरे बेटे को इडली चाहिए था, तो सुबह में ही मैंने सांभर बनाकर रख दिया था और अब मैं इडली बना रही हूँ उसके लिए। तो इसको अब हम इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक हाफ टेबल स्पून और इसको भी मिला करके थोड़ा सा हम फेंट लेंगे। फेंटने से ना थोड़ा सा इसका टेक्सचर जो है हल्का हो जाता है। और यहाँ पर मैंने ढक के रख दिया था 10 से 15 मिनट और अब आप देख सकते हैं इसका बैटर जो है वो बहुत थिक है। तो इसमें हम अभी और पानी डालेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखाती हूँ आगे। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बस इसी तरीके की होनी चाहिए, ना तो बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे दोस्तों ग्रीन वाला इनो या फिर ब्लू इनो हो तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम इडली के मोल्ड को ग्रीस कर लेंगे और ग्रीस कर लेने के बाद हम इसमें बैटर में डाल देंगे इनो का एक पैकेट और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात यह है कि जब हमें इडली को बनाना होगा उसी टाइम पे हम इनो को ऐड करेंगे बैटर में। पहले से हमें इनो को डाल करके बैटर को नहीं रखना है। तो यहाँ पर हमने इडली के कुकर में पानी को गर्म भी कर लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे इडली मोल्ड और इसको 10 से 15 मिनट तक पकने के लिए रख देंगे। तो ये हमारा 10 से 15 मिनट हो गया और इडली बिल्कुल फूली फूली सी बनी है। मैं आपको दिखाती हूँ निकाल करके। तो सारे मोल्ड को हम अलग कर देंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए और उसके बाद हम इडली आपको दिखाती हूँ निकाल करके। ये देखिए बहुत आसानी से निकल जाता है और इतना सॉफ्ट, इतना tasty और बिल्कुल इंस्टेंटली बन जाता है ये इडली। आप भी आराम से इसको घर पे बना सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए हमारा इडली का प्लेट रेडी है खिलाने के लिए। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी दोस्तों अपने कमेंट हमें ज़रूर लिखकर बताइएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.